नमस्कार, मैं उदय शंकर, न्यूज बाइस्कोप में आप सबों का स्वागत है। झारखंड की बहादुर बेटिया संध्या टोपनो कर्तव्यनिष्ठ थी, ईमानदार थी और तुपुदाना थाने में पदस्थापित थी, लेकिन अब वो हमारे बीच नहीं रही। वजह यह है कि गौ तस्करों को तीन बजे भोर में, रात का वक्त भी कह सकते हैं क्योंकि अंधेरा उस वक्त होता है, जब उसने रोकने की कोशिश की तो गौ तस्करों ने गाड़ी चढ़ा दी और कुचल कर मार दिया। आप सोच सकते हैं कि गौ तस्करों की हिम्मत किस कदर बढ़ गई है। हमारे साथ हमारे संवाददाता मदन है। मदन, आपने पूरे घटनास्थल का जायजा लिया, थाने में बात की, स्थानीय लोगों से बात की, उसके बाद कई सवाल सामने खड़े हो रहे हैं कि आखिर एक महिला अधिकारी तीन बजे यानी रात के वक्त ड्यूटी पर तैनात होती है और वो गौ तस्करों को रोकने जाती है, क्या कुछ पूरा वाकया सामने आया है?
बिल्कुल, देखिए जो तुपुदाना थाना क्षेत्र है वो पहले से ही विवादों में रहा है और सबसे ज़्यादा अगर वहाँ आप देखें तो ज़मीन को लेकर के लगातार हत्याएं होती रहती है। लेकिन हाल के दिनों में तस्करी जो है वो गौ का ज़्यादा होने लगा है, तो ऐसे में गौ तस्कर भी काफ़ी सक्रिय हैं उधर। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये है कि अगर किसी महिला दरोगा की ड्यूटी नाइट में होती है और जब किसी दूसरे ज़िले से पुलिस को सूचना मिलती है कि आखिर तस्कर जो है इस रास्ते से भाग रहे हैं, तो पूरी तैयारी के साथ जाना चाहिए था। दो सिपाही के साथ दारोगा को अगर उसको पीछा करने के लिए, उसे पकड़ने के लिए भेज दिया जाता है तो ज़रूर ये सवालिया निशान है। और परिजन यही कह रहे हैं कि आखिर किस परिस्थिति में उनको भेज दिया गया और बिना किसी तैयारी के। अगर जाना ही था तो दरोगा जी को खुद जाना चाहिए जो थाना प्रभारी हैं, या साथ में और लोगों को भेजना चाहिए था, ताकि एक महिला जो है भले ही वो पुलिस में है लेकिन उसकी सुरक्षा भी हो सके। तो ऐसे में अब परिजन जो है सीबीआई जांच तक की मांग जरूर कर रही है और ये कहना है कि लगातार उसको नाइट शिफ्ट में ही दिया जाता था। थाना प्रभारी पर भी कई गंभीर आरोप परिजनों ने लगाया है कि बराबर उसे जो है परेशान किया जाता था, नाइट ड्यूटी उसे लगाई उनकी लगाई जाती थी। तो अब जब उनकी मौत हो चुकी है तो सवाल ये है कि आखिर जो अगर टक्कर भी मारा गया तो उन्हें तुरंत मेडिकल क्यों नहीं कराने के लिए ले जाया गया। पाँच मिनट छः मिनट जो है पीसीआर को आने में लगा, फिर पीसीआर जो है उस वैन को पीछा करके रोकती है, फिर उसके टायर में गोली मारा जाता है, फिर वो पलटता है, फिर उसके बाद ड्राइवर को गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है कि जिस रास्ते से उनको लाया गया रिम्स इलाज के लिए, उसी रास्ते में उनके परिजन का यानी उनका घर भी था। परिजन का आरोप है कि अगर किसी तरह की घटना घटी तो पहले हम लोगों को सूचना देना चाहिए था, बल्कि जब वो रिम्स पहुंचकर उनकी मौत हो जाती है तब उसके बाद सूचना दी जाती है कि आपके बेटी की जान चली गई। तो ऐसे में कई सवाल जो है परिजन जरूर उठा रहे हैं और तस्करों की सक्रियता, उनकी उनके मनोबल जो बढ़े हैं, ये तमाम सवाल जो है ज़रूर अब उठ रहे हैं। विपक्ष भी सरकार को घेरने में पूरी तरह से जुट गई है और सीबीआई जांच की मांग कर रही है। देखिए,
बिल्कुल बिल्कुल, पूरी घटना को अगर देखा जाए तो कई सवाल वाकई में सामने आ रहे हैं, क्योंकि एक महिला अधिकारी तीन बजे रात को पशु तस्करों को रोकने जाती है और पशु तस्करों का गिरोह नेटवर्क कितना व्यापक है इसकी कल्पना हम और आप कर नहीं सकते। साहिबगंज पाकुड़ के जरिए बांग्लादेश बॉर्डर तक किस तरह से सक्रिय है और ये जो बड़ा खेल पशु तस्करों का खेल रहा है, बिना बड़े अधिकारियों के संरक्षण के बिना खेला नहीं जा सकता। और अगर कोई ईमानदार कर्तव्यनिष्ठ अधिकारी बीच में आता है तो फिर अंजाम क्या हो सकता है ये भी आप समझ सकते हैं। मदन, तथ्य ये भी सामने आ रहे हैं कि जब दुर्घटना हुई तो तत्काल उस गाड़ी का पीछा गया और उस गाड़ी के चक्के पे गोलियां मारी गई। यानी इतना हौसला, इतना इत, कहा जा सकता है दुस्साहस।
बिल्कुल, देखिए कई सवाल ज़रूर हैं। जब जिस गाड़ी से वो पेट्रोलिंग के लिए गई थी, अगर टक्कर मारा ही गया तो उस गाड़ी से क्यों नहीं पीछा किया गया? फिर जब पेट, वो पाँच जो स्थानीय लोग बताते हैं कि थोड़ी देर बाद जब पीसीआर की गाड़ी आती है, उससे खदेड़ कर जो है उस गाड़ी को का पीछा किया जाता है, फिर उस गाड़ी के टायर में गोली मारी जाती है और फिर वो एक्सीडेंट होता है, पलटता है और फिर तब उस गाड़ी को जब्त किया जाता है। तो कई सवाल हैं। जब खूंटी से उस गाड़ी का पीछा किया जा रहा था तो पूरी तैयारी के साथ उस गाड़ी को रोकना, रोकने की तैयारी होनी चाहिए, ना कि एक महिला दरोगा को ऐसे ही दो सिपाही के साथ जो है भेज देना चाहिए। और तब जो है उस पर का, क्योंकि तस्कर काफ़ी सक्रिय है इस इलाके में, तो वो किसी भी घटना को अंजाम दे सकते हैं। तो पुलिस जब सामने आएगी तो पुलिस को रोकना ही है। और दूसरा गोली बार बंदूक भी उनके पास होता है, तो वो उधर से हमला भी हो सकता था। तो सावधानी के साथ अगर इस तरह के कार्रवाई करते तो पुलिस के का, सफल कार्रवाई हो सकती थी, लेकिन बिना किसी तैयारी के महिला को दरोगा को भेज देना, ये ज़रूर कहीं ना कहीं मिस्टेक भी कह सकते हैं या फिर बड़ा सवाल परिजनों ने जो खड़ा किया है। अब देखना होगा कि जांच जो जांच रिपोर्ट आते हैं तो फिर उसमें कौन से बातें सामने आती हैं। आखिर क्या जो सीबीआई जांच की मांग विपक्ष की तरफ से की जा रही है, जो परिजनों की तरफ से की जा रही है, क्या वो होता है या नहीं।
आपको बता दें कि 2018 बैच की दरोगा थी संध्या टोपनो और काफी बहादुर और ईमानदार अधिकारी मानी जाती थी। और आप सोच सकते हैं कि पशु तस्कर जब तीन बजे तुपुदाना पहुंचते हैं तो कई थाना प्रभारी शहर के कई इलाकों से होते हुए वहां पहुंचते हैं, यानी जांच कहीं नहीं होती है। और अगर एक ईमानदार अधिकारी जांच करने के लिए झारखंड की बहादुर बिटिया संध्या टोपनो वहां जांच के लिए पहुंचती है तो उसे कुचल कर मार दिया जाता है। परिजन कई तरह के आरोप लगा रहे हैं, उनका कहना है कि संध्या टोपनो को शिकार बना दिया गया है। बहरहाल अब जांच, सीबीआई जांच की मांग हो रही है। देखने वाली बात यह होगी कि सरकार क्या निर्णय लेती है, क्योंकि हर किसी को इंतजार होगा कि झारखंड की बहादुर बिटिया की मौत जिसकी वजह से हुई है, जिन गौ तस्करों ने उसकी जान ली है, उन्हें जल्द से जल्द सख्त से सख्त सजा दी जाए। फिलहाल हमारे साथ इतना ही, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए न्यूज़ बाइस्कोप। नमस्कार।